नमस्कार, प्रणाम, मैं हूं मधुबाला, आप देख रहे हैं ek news 24। बता दें आपको इस वक्त की सबसे बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। जी हां, बात कर रहे हैं पशुपति कुमार पारस और चिराग पासवान की। जिस तरीके से पशुपति पारस को लेकर काफी मुद्दे उठाए जा रहे थे, यानी कि बंगला का जिक्र लगातार अभी तक चल रहा है। बता दें आपको पशुपति पारस को लेकर के अभी जो खबर सामने आ रही है उसमें क्या कुछ निकल के सामने आ रहा है। हमारे साथ दो सहयोगी हैं, विकास और नंदन। तो चलिए सबसे पहले विकास की तरफ चलते हैं और जानते हैं कि पशुपति पारस को लेकर क्या कुछ निकल कर सामने आ रहा है। विकास, पशुपति पारस को लेकर के काफी चर्चाएं चल रही है इस वक्त। देखिए कि इस वक्त की सबसे बड़ी खबर ये है कि पशुपति पारस को बंगला खाली करने का आदेश दिया गया है, क्या कुछ है?
देखिए पशुपति पारस जो उम्मीद लगा के एनडीए से बैठे हुए थे कि अब उनके पास सांसद नहीं बचे, वो खुद भी सांसद नहीं बचे और न केंद्रीय मंत्री बचे।
हम्म। बिल्कुल, हम्म।
उसके पास एक आस था एनडीए से कि हमें विधानसभा में एनडीए साथ देगा, टिकट देगा, विधानसभा सीटें देंगे और एक बार फिर से हमारी पार्टी जो खत्म होने की कगार पर है वो मजबूत हो सकती है।
मजबूत हो सकते, बिल्कुल।
लेकिन अब जो झटका लग रहा है पशुपति पारस को, देखिए केंद्र में उनकी सरकार है, बिहार में उनकी सरकार है, केंद्रीय मंत्री रह चुके हैं और उनकी सरकार होते हुए भी उन्हें इस वक्त सबसे बड़ा अगर झटका माना जाए तो वो लग रहा है।
हम्म हम्म।
और अगर ये झटका लगता है, जो हमारे सूत्र जानकारी दे रहे हैं, अगर वैसा होता है अगर, तो पशुपति पारस के लिए सब कुछ खत्म हो जाएगा और पशुपति पारस जो है सड़क पर आ जाएंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
सड़क पर इसलिए आ जाएंगे, फिर उनको कहीं ना कहीं अपना एक छोटा सा कार्यालय खोलना होगा, प्राइवेट सेक्टर में जाके खोलना होगा, क्योंकि सरकारी बंगला और सरकारी जो ऑफिस होते हैं वो उनसे खाली हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल।
अब जो खबर निकल के सामने आ रही है उसमें ये खबर निकल कर सामने आ रही है कि पशुपति पारस को जो अपना बंगला और पटना का और अपना ऑफिस जो बचाने की कोशिश कर रहे थे वो नहीं हो पाया।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अब पशुपति पारस को तेरह तारीख तक बंगला खाली करना पड़ेगा, सिर्फ नौ दिन बाकी है।
यानी कि नौ दिन सिर्फ बचे हैं। बिल्कुल।
अब देखने वाली बात होगी कि नौ दिन में वो खुद से बंगला खाली करते हैं या करवाया जाता है।
या करवाया जाता है।
जैसे चिराग पासवान का सामान फेंका गया था सड़क पर, वैसे पशुपति पारस का सामान फेंका जाता है, ये देखने वाली बात होगी।
बिल्कुल।
देखिए इस वक्त हम बिहार के मुद्दे पर बात कर रहे थे कि बिहार में पशुपति पारस को बड़ा झटका लग रहा है, लेकिन साथ साथ में केंद्र यानी कि दिल्ली जो राजधानी है वहां भी बड़ा झटका पशुपति पारस को लग रहा है।
हम्म हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल, वहां का भी निकल के खबर आ रहा है।
अब वहां से जो खबरें निकल के सामने आ रही है, जो सूत्र जानकारी दे रहे हैं, वो यही है कि पशुपति पारस को दिल्ली के में भी अब रहने के लिए जगह नहीं मिलेगा।
हम्म। आ, बिल्कुल बिल्कुल।
वहाँ का जो उनका आवास था उसे भी खाली करना पड़ेगा। हमारे सूत्र जो जानकारी दे रहे हैं वही दे रहे हैं कि पटना से लेके दिल्ली तक उनको आवास खाली करने का ऑर्डर दिया गया है और पूरी तरीके से वो इस वक्त सड़क पर आ जाएंगे।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म।
और उसके बाद बड़ी जानकारी निकल रही है, लेकिन नंदन से इस पर अपडेट ले लीजिए कि और क्या अपडेट है।
बिल्कुल बिल्कुल। और क्या कुछ कहना है, बिल्कुल।
उसके बाद हम आ, बात करेंगे कि इसके आगे और क्या अपडेट निकल कर सामने आ रही है और चिराग पासवान से बड़ी जानकारी देंगे।
बिल्कुल। बिल्कुल विकास, नंदन, जिस तरीके से पशुपति पारस का बंगला खाली करने का जिक्र देखे कि लगातार चल रहा है, अब 9 दिन यानी कि 13 जुलाई को ही अब ये सब चीज सामने आने वाला है, क्या कुछ कहना है इस पर?
हम्म। देखिए, नोटिस तो दिया जा चुका था और जैसा कि विकास जी ने कहा कि अगर ये बंगला खाली होता है, कार्यालय वगैरह खाली होते हैं तो उनके पास बचेगा नहीं कुछ।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
सच बात है, क्योंकि पशुपति पारस मंत्री पद उन्होंने छोड़ा, उसके बाद सांसद नहीं है उनके पास, उनके पास अभी के समय में अपने पार्टी के अलावा और कुछ भी नहीं है।
हम्म।
और यहाँ पर देखा जाए तो सबसे बड़ी बात है कि चिराग पासवान को भी टारगेट किया जा रहा है, या फिर अंदर की सच्चाई क्या है वो पता नहीं, लेकिन टारगेट किया जा रहा है कि चिराग पासवान का कहीं ना कहीं से इसमें भूमिका है, रोल है कि वो कुछ ऐसा कर रहे हैं कि उनके पिता।
हम्म। क्योंकि ये अनुमान इसलिए लगाया जा रहा है नंदन क्योंकि चिराग पासवान के साथ भी कुछ इसी तरीके का हादसा होता है।
हाँ देखिए, समय-समय की बात है ना, उस समय क्या था कि चिराग पासवान के पास कुछ नहीं था और सांसद इतने ही पशुपति पारस के पास थे, और अभी के समय में एकदम विपरीत है, चिराग पासवान के पास उतने ही सांसद है जितने उस समय पर पशुपति के पास थे, और समय पूरा उल्टा चक्र देखिए कि इस प्रकार से है कि चिराग पासवान अभी समय में मंत्री हैं जो उस समय में पशुपति पारस थे।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। अब पशुपति पारस के पास कोई सांसद नहीं है। हम्म हम्म।
तो हर एक चीज़ यहाँ पर निकल कर सामने आता है। और चिराग पासवान की अगर बात करें कि लोग कह रहे हैं या फिर खबरें निकल कर आ रही है कि चिराग पासवान का इसमें कहीं ना कहीं हाथ है, तो देखिए चिराग पासवान अगर उस कार्यालय को लेने के लिए कुछ कर रहे हैं, अगर वो कार्यालय उनके हाथ में जाता है तो वो कहीं से भी इस मौके को छोड़ेंगे नहीं, क्योंकि अगर वो कार्यालय के हम इतिहास में जाएं तो उनके पिता की एकमात्र कह सकते हैं कि निशानी है और उसको विरासत के तौर पर रख सकते हैं।
बिल्कुल।
और विकास जी ने कहा अभी कि दिल्ली का, का बंगला भी उनसे खाली करवाया जाएगा, और ये बात एकदम सच है कि अगर दिल्ली का बंगला भी उनसे खाली करवाया जाता है तो सड़क पर ही आ जाएंगे, क्योंकि ना उनके पास सांसद है, ना उनके पास कोई पद है, ना ही उनके पास कुछ भी नहीं है।
बिल्कुल। और कुछ अभी उनके पास बंगला वंगला कुछ नहीं है अभी।
और उनका जो सपना है कि अपने बेटे को लेकर कि वो भी राजनीतिक करियर अपना आगे बढ़ाए, वो भी ध्वस्त होता दिख रहा है और उनका भी कुछ होने वाला अब
हम्म हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल।
हो रहेगा नहीं। और वहीं अगर बात करें चिराग पासवान की, फिर से हम इस मुद्दे पर आते हैं कि चिराग पासवान का अगर हाथ है इसमें और चिराग पासवान उस कार्यालय को लेने का काम करते हैं, तो ये बात तो एकदम सत्य है कि विधानसभा इलेक्शन को लेकर अगर चले तो हमने इसके पहले भी डिबेट किया था इस बात को लेकर कि विधानसभा इलेक्शन में पशुपति पारस के पास एक मौका है कि वो चिराग पासवान के पास जाकर और अपनी साठ गांठ को मजबूत कर
हम्म हम्म। बिल्कुल।
मजबूत कर सकते
मजबूत कर
ले, क्योंकि
हैं।
सकते।
चिराग पासवान और पशुपति पारस अगर एक साथ आते हैं तो बहुत ही गहरे वोट्स उन्हें मिल जाएंगे, क्योंकि अभी भी कुछ एक, कुछ एक ऐसे दलित हैं जो कि पशुपति के पास हैं और वो चिराग के पास, चिराग के पास तभी जा सकेंगे जब दोनों एक हो जाएंगे।
बिल्कुल।
तो यहाँ पर पशुपति पारस को ये देखना चाहिए कि हमें वो स्टेप लें जो विधानसभा के लिए कारगर हो।
बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल।
हम्म। और विकास आपके पास आते हैं, जिस तरीके से देखिए कि 13 तारीख को जो फैसले होने वाले हैं, यानी कि 9 दिन के बाद जो फैसले, क्या कुछ होने वाला है?
देखिए तेरह तारीख को क्या कुछ होगा? अगर पशुपति पारस खुद से बंगला खाली नहीं करते हैं तो उन्हें फिर से एक नोटिस जाएगा, उसमें कुछ कम समय दिया जाएगा। और अगर फिर से एक बंगला खाली नहीं करते हैं तो उनका जबरन जैसे चिराग पासवान का सामान फेंका गया था वैसे इनका सामान फेंका जाएगा बंगलों से, क्योंकि सरकार का जो नियम है सरकार उस नियम के तहत चलेगी।
वैसे ही रोड पे आ जाएगा। बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
अब हमने बात किया था कुछ दिन पहले इसी मुद्दे पर कि डॉक्टर विनीत जो चिराग पासवान के बेहद करीबी माने जाते हैं, उनके पार्टी के प्रवक्ता हैं, मुख्य प्रवक्ताओं में से माने जाते हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
उन्होंने कहा था कि देखिए हम पटना का कार्यालय हो या बंगला हो उस पर दावा ठोके हैं, हम दावा ठोकेंगे क्योंकि वो हमारा रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल हम्म।
और साथ साथ में उन्होंने ये भी कहा था कि हम बंगला और कार्यालय पे तो दावा ठोके हैं सो ठोके हैं, लेकिन हमारा पुराना जो चुनाव चिन्ह है बंगला छाप, हम उस पर भी दावा ठोके हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अब कोई मुद्दा ही नहीं बचा, पशुपति पारस बिल्कुल खत्म हो गए हैं। यानी कि चिराग पासवान को सिर्फ बंगला और ऑफिस नहीं चाहिए, चिराग पासवान को जो उनके पिताजी का निशानी था बंगला छाप, वो भी चाहिए।
बिल्कुल। सारे चीज बिल्कुल।
यानी कि उनका विरासत तो संभाल रहे हैं, लेकिन विरासत का जो असली चिन्ह था बंगला, अब उस पर भी चिराग पासवान और चिराग पासवान की पार्टी का नजर है।
बिल्कुल।
वो वक्त वक्त की बात है।
वक्त वक्त की बात होती है। बिल्कुल।
आ, अब जो खबरें निकलकर सामने आ रही है कि अगर तेरह तारीख को पशुपति पारस खाली करते हैं तो वहां पर एक हुजूम चिराग पासवान के जो कार्यकर्ताओं का है वो उस कार्यालय में पहुंचेगी और उस कार्यालय पे अपना कब्जा करेगी, क्योंकि वो कार्यालय जो है उन्हें आवंटित किया जाएगा।
हम्म। कब्जा करेगी बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल।
अब जिस तरीके से एक चिराग पासवान को एक धक्का लगा था जब बंगला खाली करवाया गया था, तो वैसी ही तस्वीर जो भावुक करने वाली चिराग पासवान के सामने निकली हुई थी, वैसी ही एक तस्वीर आपको तेरह तारीख को भी देखने को मिल सकता है।
हम्म हम्म हम्म। देखने को मिलेगा बिल्कुल बिल्कुल।
देर रात हो या शाम तक हो, ऐसी तस्वीर निकलकर सामने आ सकती है। लेकिन अब देखिए दिल्ली से क्या खबर निकलकर सामने आ रही है कि दिल्ली में भी पशुपति पारस बंगला खाली करेंगे।
खाली करेंगे बिल्कुल।
ठीक है, बंगला खाली करेंगे दिल्ली में भी, लेकिन चिराग पासवान उस बंगले पे कब्जा करेंगे।
बिल्कुल।
यानी कि पटना से लेके दिल्ली तक चिराग पासवान है और चिराग पासवान के हाथ में है।
तक सब चिराग के हाथ में होगा बिल्कुल।
जो आरोप लग रहे थे चिराग पासवान पर कि चिराग पासवान जानबूझकर ऐसा कर रहे हैं क्योंकि अब वो केंद्रीय मंत्री बन चुके हैं, बिहार में उनकी सरकार है।
बिल्कुल।
तो देखिए आरोप जो लग रहे हैं चिराग पासवान पे, हम ये नहीं कह सकते कि चिराग पासवान जानबूझकर कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपको समय था, चार साल का समय था, चार साल में आपने ले, आपको नोटिस भी लगातार जा रहा था, आपने क्यों नहीं पैसा जमा कर लिया था, क्यों नहीं रिन्यूअल करवा लिया था, क्या कारण थे आप खामोश बैठे रहे?
आपको काफी टाइम आपको लेटर भी जाता है। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल।
आपको ये लग रहा था कि हम आ, मोदी जी हैं तो सब ठीक है, लेकिन मोदी जी हमेशा से कहते आए हैं ना खाया हूँ ना खाने दूंगा, तो आपको कैसे वो बंगला दे देंगे?
हम्म। ना बिल्कुल बिल्कुल।
जब मोदी जी राहुल गांधी से बंगला खाली करवा सकते हैं, तमाम वैसे लोगों से बंगला खाली करवा सकते हैं, प्रधानमंत्री से मनमोहन सिंह से बंगला खाली करवा लिए थे, तो आप कहाँ से बचेंगे?
बिल्कुल। बिल्कुल। आप कहाँ से बचेंगे एग्जैक्टली।
तो अब अब जो पटना की स्थिति है, राजनीतिक गलियारे में एक बार फिर से हलचल मचेगी और चाचा को भतीजा जो है कड़ी टक्कर जिस तरीके से दे रहा है हर कदम कदम पर।
क्योंकि चाचा पहले वैसा किए हैं तो अब भतीजा भी टक्कर दे रहा है।
देखिए वही होता है ना, एक पहिया होता है, चरखे की जो पहिया होती है, कभी कभी आ, वो पिसती है, कभी वो पिसती है।
घूम के फिर आपके पास आती है। एग्जैक्टली हम्म।
तो आ, एक बार चिराग पासवान पीसे थे उस पहिए में, लेकिन चिराग पासवान पीसे तो ऐसा ऐसा आटा बने कि मोदी जी ने उन्हें ऐसा निखारा और अब वो मोदी जी को निखार रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। आज देखिए उनके पास सब कुछ हो गया है।
लेकिन पशुपति पारस जब पीस रहे हैं तो अब वो पता नहीं वो चिराग पासवान जैसा आटा बनते हैं या नहीं बनते हैं, साथ कौन देगा, ये बड़ा सवाल उठता है।
बिल्कुल। अब उनका साथ कौन देगा भाई, अब क्या होता है।
लेकिन इस वक्त पशुपति पारस हो या प्रिंस राज हो या तमाम उनके पार्टी के लोग हों, उनके भविष्य पर एक खतरे की घंटी है कि ना पार्टी बचा, ना सांसद बचे, ना बंगला बचा न कार्यालय बचा, तो वो अब जाएंगे कहाँ, राजनीति कहाँ से बैठ के करेंगे, सड़क पर से
हम्म हम्म। बिल्कुल। नहीं कार्यालय बचा, बिल्कुल, यानी कि ये पशुपति पारस रोड पे आने वाले हैं, साफ बात ये है।
रोड पर आ चुके हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
अब ये नहीं कहा जा सकता कि रोड पे आने वाले हैं, वो रोड पर आ चुके हैं।
आ चुके हैं, जिस तरीके से बंगला भी हाथ से जा रहा है।
अब बिल्कुल, अब अब इंतजार ये करना है कि पशुपति पारस अपना सामान शिफ्ट कब करते हैं, इंतजार ये करना है।
बिल्कुल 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 विकास और नंदन, तेरह तारीख को जो कुछ भी फैसले आने वाले हैं, यहाँ तक कि बात कर रहे हैं नौ दिन अब बचे हुए हैं, तो क्या लगता है प- पशुपति पारस को लेकर के क्या कुछ कहना है, क्या होने वाला है?
हम्म। देखिए, पशुपति पारस की यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऐसा नहीं कि इलीगली उन पे कोई कब्जा किया जा रहा है, लीगली किया जा रहा है। नोटिस दिया गया आपको, समय दिया गया आपको।
हम्म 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 हम्म
अब उसके पीछे का कारण बहुत सारे उठर के सामने आ रहे हैं। कोई ये कहता है कि नहीं उसको पोचारा करवाने का बात था, उसको पेमेंट नहीं हो पाया था, बहुत सारी बातें हैं, लेकिन एक्शन लीगली लिया गया है।
हम्म हम्म हम्म
पशुपति पारस की बात करें, चिराग पासवान में तुलना अगर की जाए अभी के समय में तो कोई ज़्यादा अंतर नहीं है।
हम्म
जो उस समय पशुपति के पास था वही चीज़ आज चिराग के पास है।
चिराग के पास है, बिल्कुल।
उस समय चिराग निहत्थे थे, इस समय पशुपति पारस निहत्थे हैं। लेकिन ये बात भी अ, समझने वाली है, परखने वाली है कि पशुपति पारस के साथ अगर ये हो रहा है तो कहीं ना कहीं उनके ज़बान की वजह से उन्होंने कई जगह पर अपने ऐसे ज़बान इस्तेमाल किए हैं जिस वजह से आज उनका कोई भी मदद नहीं कर
हम्म हम्म बिल्कुल।
नहीं कर रहा है, आगे खुल के नहीं आ पा रहा है।
रहा है। हाँ, खुल के नहीं आ रहा है। और देखा जाए तो उन्होंने मंत्री पद से भी इस्तीफा अपने आन पर ही दिया था कि हमें आगे पार्टीज में भी वगैरह हो गए थे, लेकिन अब
बिल्कुल।
हम्म
कहीं से सफलता नहीं मिली तो वापस आकर वो यही कहते हैं कि हम एनडीए का हिस्सा है, हम साथ हैं।
हम्म हम्म
चलिए, आपको विधानसभा इलेक्शन को ध्यान में रखकर अब चलना है, जो भी हुआ, क्योंकि विकास जी ने कहा, हम फिर से कह रहे हैं कि अ, पशुपति पारस के पास अगर ये बंगला जाता है तो कुछ भी नहीं बचेगा।
बिल्कुल।
क्लियर है कि वो रोड पर आ जाएंगे, उनका करियर जो है वो खत्म हो जाएगा।
सड़क पे दिखेंगे, बिल्कुल।
हाँ, और चिराग पासवान की बात करें तो ये कार्यालय अगर चिराग पासवान अपने नाम करना चाहते हैं, अगर, क्योंकि हम क्लियर नहीं है, अगर अपने नाम करना चाहते हैं तो कहीं ना कहीं से वो चीज़ सत्य है।
हम्म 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 हम्म
सत्य इसलिए है क्योंकि वो कार्यालय असल मायने में इतिहास पलट कर देखे तो उनके पिताजी का ही उसमें पिलर है, उनके पिताजी का ही कार्यालय है।
बिल्कुल।
और अभी के समय में चिराग पासवान का वो स्थान है कि वो चाहते हैं कि हमारे पिता का विरासत हमारे पास रहे और उस कार्यालय को हम वापस से वैसा ही बनाए जैसा शुरुआत में था।
हम्म हम्म बिल्कुल। बिल्कुल।
बिल्कुल।
तो आखिर में हम यही कहेंगे कि चिराग पासवान और पशुपति पारस को, सॉरी, पशुपति पारस को यह समझना चाहिए कि अब हमारे पास कुछ भी खोने के लिए नहीं है, अब पाने के लिए जो दो चार चीज़ है उस पर हमें ध्यान देना चाहिए, जिसमें से हम विधानसभा इलेक्शन को ही ध्यान में रखकर चले और चिराग पासवान से बात करके जो भी कुछ फूट है उसको खत्म करें।
हम्म बिल्कुल।
देखिए, Chirag Paswan की माताजी जो है उन्होंने एक दरवाज़ा जरूर खोला है पशुपति पारस के लिए, जो उन्होंने कहा था कि भविष्य में जो होगा देखा जाएगा अगर वो आते हैं तो।
खत्म करें। बिल्कुल। हम्म हम्म
अब पशुपति पारस सब कुछ अपना खो चुके हैं, सब कुछ उनका लुट चुका है।
हम्म अब उनके पास कुछ नहीं बचा है।
अब उनका इज्जत सम्मान जो है उनके पास, अब उसे लेकर अपनी भाभी के पास जाए।
हम्म हम्म
स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की धर्मपत्नी है, बड़ी है इनसे, जाए जाकर भाभी का पैर छुए, आशीर्वाद मांगे और कहे कि माफ़ी मांग ले कि जो हुआ सो गलत हुआ, आ, मैं अंधा हो गया था, स्वार्थी हो गया था, जो भी कहना है कहे, पारिवारिक मैटर है, आप अपना ख़त्म कीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल। माफी मांगे, गलती था, बिल्कुल। बिल्कुल, हाँ, कुछ भी अपना बात करे।
क्योंकि चिराग पासवान इस वक्त जो दमखम दिखा रहे हैं वो बहुत ज़्यादा है।
हम्म हम्म
मोदी के हनुमान माने जा रहे हैं। ऐसे में अगर चिराग पासवान और पशुपति पारस एक हो जाते हैं तो बिहार के लिए भी फायदा होगा और साथ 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 एनडीए के लिए भी फायदा होगा।
बिल्कुल, दोनों मिल जाते हैं तो काफी दोनों को भी फायदा होगा,
और जो पशुपति पारस का राजनीतिक करियर जो खत्म होने पर आई है, जो प्रिंस राज का राजनीतिक करियर खत्म होने पर आई है, उसमें कहीं ना कहीं एक लॉ जो है वो जरूर आएगी।
वो भी ठीक हो जाएगा।
और कहीं ना कहीं प्रिंस पशुपति पारस के बारे में तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन प्रिंस राज का जो करियर पर फुल स्टॉप लग रहा है उसकी शुरुआत एक रास्ता खुल सकता है।
बिल्कुल। हम्म हम्म खुल सकता है, बिल्कुल। तो जैसा कि आपने सुना, पशुपति पारस को लेकर इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यह है कि बंगला खाली करने का आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें आपको जिस तरीके से पशुपति पारस का जो भी हाल हुआ है, पटना से लेकर बता दें आपको दिल्ली तक का बहुत बुरा हाल है। यानी कि ये कहा जा रहा है कि अगर जिस तरीके से वो बंगला खाली करते हैं तो वो सड़क पे आ जाएंगे। बता दें आपको पशुपति पारस इस वक्त बहुत ज़्यादा ही परेशान है। क्या कुछ फैसला होने वाला है, यानी कि तेरह तारीख को होने वाला है, नौ दिन के बाद फैसला सामने आएगा। देखना दिलचस्प होगा क्या कुछ फैसला नजर आता है। तब तक के लिए धन्यवाद।